अगर कोई स्थान प्रांट प्रतिष्ठित है तो उसका मतलब है वहाँ एक शक्ति शाली उर्जा है वहाँ आपको अपने पैरों को ऐसे खोल कर नहीं बैठना चाहिए इससे आपको कई तरह के नुक्सान हो सकते हैं खाना भी मैं बता रहा हूँ अगर आप खड़े होकर खाना खाते हैं तो ये कई तरीकों से नकारात्मक है ये सवाल क्लेर ने पूछा है यहाँ ट्रिपल आई से नमस्कारम सद्गुरू हम अपने पैरों को लिंग या दूसरी प्रान प्रतिष्ठित वस्तूओं या लोगों से दूर क्यों रखते हैं क्या ये बस समान देने के लिए होता है या इसका कोई विग्यानिक आधार भी है तो आजकल वो ऐसा कर रहे हैं कुछ लोग आप जानते हैं पश्चेमी संस्कृतियों में जब आप किसी से मिलते हैं तो आप हाथ मिलाते थे पर अब वाइरस की वज़े से वो छूना नहीं चाहते तो कोई कोहनिया मिला रहा है कोई पैर मिला रहा है तो ऐसा होने लगा है clear आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है ऐसा होने लगा है लोग एक दूसरे के पैर हिला रहे हैं पर क्यूं अगर कोई उर्जा की स्थेती हो तो आपको हमेशा पाल्थी लगाने के लिए कहा जाता है ना कि उस दिशा में पैर करने के लिए सम्मान वाली बात इसी का एक नया तरीका है इसकी मूल वज़े ये है कि आप अपनी और आती हुई चीजें कई अलग-अलग तरीकों से प्राप्त कर सकते है योग के हिसाब से हमें हर चीज जीवन के उचे पहलूँ से प्राप्त करनी चाहिए आप अनहता चक्र जानते हैं जो दोत्रिभुजिया ट्रायंगल का मिलन है उसके नीचे मनी पूरका, स्वाधिष्ठाना और मुलाधार चक्र हैं जो जीवित रहने की प्रक्रिया के विभिन पहलूँ से जुड़े हैं जीवित रहना, बच्चे पैदा करना और जीवन को चलाते रहना सभी जीवन चलाने से संबंधिच चीजें यहाँ पर दो ट्रायंगल एक दूसरे को काटते हैं क्योंकि ये परमानंद है ये आत्मग्यान है ये शक्ती है, ये प्रेम है और ये भाग, दो ट्रायंगल्स यहाँ मिलते हैं जब कोई जगह प्राण प्रतिष्टित होती है तो इसका मतलब है वहाँ एक शक्तिशाली उर्जा है जिसमें आपको रुपांतरित करने की शमता है वो उर्जा हमेशा आप में मौजूद सबसे उची संभावना से आपके अंदर आनी चाहिए अगर आप अपने इस सहसरार से उसे प्राप्त कर सकें तो ये बहुत शांदार होगा इसी वजह से जब भी भारतिया लोग मंदिर में जाते हैं सबसे पहले वो इसको खुला रखना चाहते हैं वो इसे गीला रखते हैं शक्तिशाली मंदिरों में ध्याना लिंगा में भी उन्हें बताया जाता है लोग खुद को गीला करते हैं उनका सर गीला होता है क्योंकि वो उमीद करते हैं कि उर्जा यहां प्रवेश करेगी यह नहीं हो पाया तो यहां की उमीद नहीं हो पाया तो वो ऐसा करेंगे इस उमीद में कि यह काम करेगा कुछ भी नहीं हो पाए फिर वो ऐसा करेंगे पर वो यहां नहीं जाना चाहते क्योंकि ये बस जीवित रहने की प्रक्रियाएं है, हम उन्हें बढ़ाना नहीं चाहते हैं हम जीवन के दूसरे आयामों को बहतर बनाना चाहते हैं, जिससे हमारा जीवन विक्सित होगा सिर्फ किसी और से बहतर जीवन, जीवित रहना काफी है, जीवित रहना जरूरी है, पर किसी दूसरे से बहतर जीना, जीवन का लक्षय नहीं है, ये समय की बरबादी है, क्योंकि आप जो चाहे कर लें, आप हमेशा के लिए जीवित नहीं रहेंगे, तो सिर्फ जीवित रहन कि दिशा में बहुत ज़ादा निवेश करना जरूरी नहीं है तो इस वजह से इस पूरी संस्कृती ने इस आयाम को समझा और उन्होंने समाज को एक अलग तरीके से बनाया खेर आज जो आप देख रहे हैं वो इसका बिलकुल बिगड़ा रूप है पर मूल रूप से आज भ उर्जा यहां प्रवेश करें आप परमानंद चाहते हैं अगर ना मिल पाए तो कम से कम शान्ती और ज्यान संतुलन और दुनिया में मौजूद हर प्रकार का जहर आप में प्रवेश ना करें ऐसी अजादी होनी चाहिए तो मूल रूप से आप चाहते हैं कि शरीर का उपरी हिस्सा अनहता से उपर उर्जा के लिए खुला हो किसी प्राण प्रतिष्टित स्थान के आगे आप अपने पैरों को ऐसे खोल कर नहीं बैठना चाहते क्योंकि ये आपकी और बिल्कुल अलग तरह की उर्जा को अकरशित करेगा और ये आपके लिए बिल्कुल अलग तरीके से काम करेगा जो ज़रूरी नहीं कि आपके लिए फायदे मंद हो इससे आपको अलग-अलग तरीकों से नुक्सान पहुँच सकता है यही वज़य है कि जब ऐसे स्थान पर बैठते हैं, जिसे आप शक्ति-शाली मानते हैं, वहां आप हमेशा पालती लगा कर बैठते हैं क्योंकि आप अपने शरीर के निचले हिस्से को बंद करना चाहते हैं अगर आप ऐसा करते हैं तो एक तरह से आप दूसरे इंसान के लिए बंद हैं, है न? हलो, महिलाएं आप ये जानती हैं, मान लीजिए कोई आपसे बात कर रहा है मान लीजिए कोई अजनबी आया है, एक आदमी आपसे बात कर रहा है क्या आप उससे ऐसे बात करेंगी कुछ माहिलाया आजकल ऐसा कर रही है क्योंकि वे सोचती है इसमें गलत क्या है कुछ भी गलत नहीं है बस आप अपनी और एक खास तरह का ध्याना करशित करेंगी अगर वो आदमी सब्य है तो वो ऐसा करेगा अगर आप भारती हैं तो वरना आप हेलो बोलकर शायद हाथ में लाएंगे और अगर वो अजीब मूड में है तो आप कहेंगी हाया ना क्योंकि आप जानते हैं शायद आप तारकिक रूप से ना जाने पर आप स्वभाविक रूप से जानते हैं कि किस तरह के हाव भाव आपकी तरफ कैसा ध्यानाकर्शित करेंगे, है ना? हलो? आप जिस भी कल्चर में पहले बड़े हों, आप स्वभाविक रूप से हमेशा जानते हैं, क्योंकि ये शरीर में होता है, ये ऐसी चीज नहीं है, जो हमारे मन में होती है, कुछ चीज़ें शरीर में होती है, तो कुछ सभ्यताओं ने बहुत सचेत रूप से मुद्राएं या शरीर के तौर तरीके विकसित किये हैं, कि ये चीज ऐसे करें, ऐसे बैठें, ये बहुत-बहुत महत्वपोर्ण है, खाने के सामने भी मैं बता रहा हूँ, जब आप खाने बैठते हैं, तब एक अच्छी बात ये होगी, कि आपके और आपके शरीर के निचले हिस्सों के बीच एक टेबल हो, पर अगर आप बैठ कर खाना खाते हैं, और टांगे खुली रखते हैं, जैसे कई लोग खड़े होकर खाते हैं, अगर आप खड़े होकर खाते हैं, तो इसके कई नकारात्मक पहलू हैं, क्योंकि आपको समझना होगा, कि भोजन की इच्छा सिर्फ आपके मूँ में नहीं है, पूरे शरीर में है, पूरे शरीर में, लोग कहेंगे ओ, ये कोई वज्ञानिक सत्य नहीं है, पर उसे इसी मार्ग से गुजरना होगा, है न? हलो? इसी तरह हमारे शरीर में कई दूसरी लालसाएं हैं, और उन्हें भी सही रास्ते से जाना चाहिए, तब ही ये जीवन अच्छे से काम करता है, वरना आप जीवन को तोड मरोड देंगे, तो जब भी आप एक शक्तिशाली रूप देखते हैं, तब पालती लगाना बहुत महत्वपूर्ण है, और भोजन भी, भोजन एक बहुत शक्तिशाली चीज है, हलो? अगर आप तीन दिन ना खाएं, तो शरीर की हर कोशिका, भोजन के लिए तरसेगी, अब अगर यहां खाना हो, तो असरवस यहीं नहीं होगा, कि मुह में पानी आएगा, कई चीज़े होंगी, तो यह महत्वपूर्ण है, कि जब भोजन आपके सामने आए, तो आप पालती लगा कर बैठे हों, पर आपने एक और तरीका ढूंड लिया है, खुद को टेबल से बचाना, ठीक है, अगर वो आपके लिए मददगार है तो, पर अगर आपको बहुत भूग लगी है, और भोजन पूरे शरीर के सामने है, तो यह आपके लिए अच्छा नहीं है, भोजन के साथ ऐसा होता है, क्योंकि हम भोजन को एक शक्तिशाली साधन मानते हैं, जिन प्राण प्रतिष्टित वस्तों और मनुश्यों में एक तरह की शक्ती है, आप कभी भी उनके सामने इस तरह से अपने पैर खोल कर नहीं बैट थे, क्योंकि इससे आपके सिस्टम में एक गलत तरह की उर्जा जाएगी, मैं पूछ रहा हूँ, क्या शौच करना अच्छा है, हलो मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूँ, हाँ, पर शौच आपके शरीर के एक विशेश हिस्से से बहार आनी चाहिए, ये कहीं और से निकले, तो भयानक हो जाएगी, है ना, हलो, इसी तरह भोजन एक विशेश तरीके से अंदर जाना चाहिए, अंदर जाने वाला भोजन सिर्फ बहुत एक भोजन नहीं है, आपको अपना अनुभाव बताना चाहिए, जब मैं बिजनस करता था, तब हाँ मैं किसी बिजनस समझोते में, एक बड़ी सफलता मिली थी, तो जहां भी संभव हो, मैं हमेशा प्रकरती के बीच रहता था, मैं ट्रैकिंग, मोटर साइकलिंग करता रहता था, पर मेरा साथ ही एक बड़िया शेहरी लड़का था, तो हमने तै किया था कि हमें कैसी जगह जाएंगे, जहां एक तलाब हो, एक बांध हो, और एक बड़ी जील भी, और कुछ छोटी पहाणियां, हम वहाँ गए, और हम सब तैर रहे थे, तैरने के बाद भी मैं अपनी तैराकी के कपड़ों में ही था, मैंने सोचा मैं पहाड़ी पर चड़ता हूं, गर्मी के महीने थे, सब सूख चुका था, तो मैं पहाड़ी पर चड़ गया, अब मैं कभी-कभी सोचता हूँ इन दिनों मैं जहां भी जाता हूँ हर किसी के हाथ में पानी की बोतल होती है उस समय मैं दिन रात घूमता रहता था मेरे पास पानी की बोतल कभी नहीं होती थी हम बस ऐसे ही मैनेज करते थे तो मैं पहाडी पर चड़ गया और उस गर्मी में बिना कपड़ों के मुझे बहुत पसीना आने लगा पर आपको पता है मेरी समस्या ये है कि मैं आधे रास्ते से वापिस नहीं मुड़ता तो मैं उपर शिखर तक जाकर फिर नीचे आना चाहता था मैं उपर गया और नीचे आते आते मुझे लगने लगा कि कि मेरी जीब फूल रही है और मेरा दम घुट रहा है मैं इस कदर डिहाइडरेटेड हो रहा था कि मेरी जीब मेरी सांसों में रुकावट बन रही थी मेरी हालत वागई खराब थी मुझे पानी की कम से कम कुछ बूंदों की सक्थ जरूरत थी मैंने अपना पसीना चाटना चाहा पर कोई फाइदा नहीं हुआ जब मैंने सोचा कि मैं सचमुच अपनी चेतना खोदूंगा बिहोश हो जाऊंगा तब मैं बस कुछ समय के लिए अपनी आखे बंद करके वहाँ बैट गया तब मुझे हैसास हुआ कि मेरा पूरा शरीर मेरे हाथों और पैरों के बाल एक दिशा में जा रहे थे ये रोंग्टे खड़े होने जैसा नहीं था रोंग्टे खड़े होना यानि एक बाल इस तरफ उठेगा दूसरा उस तरफ उठेगा मैंने देखा कि सारे बाल इस ओर इशारा कर रहे थे और मुझे पता चल गया वहाँ कहीं पानी है और मैं वहाँ पानी ढूंडने लगा मैं चटान के नीचे एक छोटी सी गुफा में चला गया वहाँ एक छोटी गुफा थी ये गुफा इंसानों के लिए नहीं थी शायद खरगोश और चुहे और वैसे जानवर वहाँ रह सकते हैं वैसी गुफा बस उतनी बड़ी वहाँ थोड़ा सा पानी खठा हो गया था शायद वो खरगोश का पेशाप था या बारिश का पानी था पता नहीं क्या था उससे कोई फर्क भी नहीं पड़ा मैंने बस उसमें अपना चहरा डाला और पानी के साथ साथ कीचड वगेरा सब कुछ पी गया मैं कुछ देर वहीं बैठा और थोड़ा आराम मिलने के बाद नीचे आ गया मैं ये क्यों बता रहा हूँ क्योंकि जब आपके लिए कुछ वाकई जरूरी होता है जैसे भोजन या पानी तो आप देखेंगे कि शरीर की हर कोशिका तरस्ती है अगर आप ध्यान दें तो आप देखेंगे कि प्यास सिर्फ आपके मुँ में नहीं है बलकि हर जगह है तो सिर्फ भोजन के साथ ही नहीं बलकि हर तरह की उर्जा के साथ भी ऐसा होता है शरीर की हर कोशिका तरस्ती है ये बहुत महत्वपूर्ण है कि आप इसे सही तरीके से प्राप्त करें तो जब भी आपको लगता है कि कोई शक्तिशाली जगा है तो हमेशा बैठते समय पालती लगा कर बैठना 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 है ऐसे मत बैठिये आप ऐसी चीज आकरशित करेंगे जिसकी आपको ज़रूरत नहीं है झाल जब है क्या जब है